बहुत समय पहले की बात है एक अकेला हाथी एक अजीब जंगल में बसने आया था यह जंगल उसके लिए नया था और वह दोस्त बनाने के लिए देख रहा था वो सबसे पहले एक बंदर से संपर्ख किया और कहा नमस्ते बंदर भया क्या आप मेरे दोस्त बनना चाहेंगे बंदर ने कहा तुम मेरी तरह जूल नहीं सकते क्योंकि तुम बहुत बड़े हो इसलिए मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बन सकता इसके बाद हाथी एक खरगोश के पास गया और वही सवाल पूछा खरगोश ने कहा तुम मेरे बिल में फिट आने के लिए बहुत बड़े हो इसलिए मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बन सकता फिर हाथी तालाब में रहने वाले मेंधक के पास गया और वही सवाल पूछा मेंधक ने उसे जवाब दिया तुम मेरे जितना उचा कूदने के लिए बहुत भारी हो इसलिए मैं तुम्हारा दोस्त नहीं बन सकता अब हाथी वास्तव में उदास था क्योंकि वह बहुत कोशिशों के वाबजूद दोस्त नहीं बना सका फिर एक दिन सभी जानवरों को जंगल में इधर उधर दोड रहे थे ये देखकर हाथी ने दोड रहे एक भालू से पूछा की इस उपद्रव के पीछे का कारण क्या है भालू ने कहा जंगल का शेर शिकार पर निकला है ये जानवर खुद को उससे बचाने के लिए भाग रहे हैं ऐसे में हाथी शेर के पास गया और कहा कि कृपया इन निर्दोश लोगों को चोट न पहुचाओ कृपया उन्हें अकेला छोड़ दें शेर ने उसका मजाक उड़ाया और हाथी को एक तरफ चले जाने को कहा तभी हाथी को गुस्सा आ गया और उसने शेर को उसकी सारी ताकत लगा कर धक्का दे दिया जिससे वह घायल हो गया और वहां से भाग खड़ा हुआ अब बाकी सभी जानवर धीरे धीरे बाहर आ गये और शेर की हार को लेकर आनंदित होने लगे वे हाथी के पास गए और उससे कहा तुम्हारा आकार एकदम सही है हम सब आपके दोस्त बनने के लिए तयार है इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि एक व्यक्ति का आकार